गुर्ड मॉर्णिंग सुधिन तोडेशन दूटेशन और दूसरी होती है रेविल्यूशन आपने ही एक्सिज्ट पे चक्र लगाती है revolution means earth जो है वो sun का चकर लगाती है इसे हम revolution बोलते हैं उसे हम rotation बोलते हैं यह 24 hours लगते है इसमें और इसमें 365 days and 6 hours लगते हैं अब हम पढ़ेंगे मून के बारे में a heavily body that revolves around a planet is called satellite कोई भी भी भूत ही heavy body a heißt अगर ब्लानेट के चारो तरफ चकर लगाएं तो उसे हम क्या बोलते हैं satellite बोलते है the moon is the only natural satellite of of the earth moon ही अकेली एक earth की satellite earth की चारो तरफ स्रिफ moon चकर लगाता है जैसे earth sun के चारो तरफ चकर लगाता है वैसे ही moon जो है वो अर्थ की चारो तरफ चकर लगाता है, okay it is about 384 384 400 km away earth से इतनी km दूर है, from the earth it takes about 27.3 days to complete one rotation एक rotation complete करने में 27.3 days लगते हैं यानि कि एक महीना लगता है, एक rotation को complete करने में ठीक है as well as revolution around the earth revolution or rotation earth की मून को complete करने होगी तो उसमे 27.3 days लगते हैं यानि कि एक महीना लगता है ठीक है the moon does not have any light on its own मून के पास भी अपनी खुद की कोई light नहीं होती मैंने आपको बताया था, कुछ planet भी होते है जिनके पास खुद की light नहीं होती है उनके उपर light किसकी पड़ती है sun की light पड़ती है और वही reflect होती है it reflects the light of sun तो moon भी sun की light को ही reflect करता है उसके खुद के पास अपनी light नहीं होती है आपने luminous और non-luminous objects में पड़ा है कि जो sun है वो एक luminous object है वाइल moon जो है वही non-luminous है क्योंकि उसके पास खुद की light नहीं होती sun and we call it moonlight इसी को हम क्या बोलते है moon light बोलते है there are huge hole on the surface of the moon moon की surface पे बहुत सारे hole है यह diagram आप देख रहे हैं इस picture में आपको दिख रहा होगा यह moon की surface है यहाँ पे बहुत बड़े बड़े आपको गड़े दिख रहे हैं इसनी को हम क्या बोलते है craters बोलते है these are called craters there is no air on the moon moon पर बिल्कुल भी air नहीं है इसलिए moon पर आप जिन्दा नहीं रह सकते है क्योंकि आप पर air नहीं है अब हम पढ़ेंगे phrases of moon कभी आप आस्मान में moon को देखते हो रात में अगर नहीं देखते हो तो आप जाए और moon को देखिए रात में moon डिफरेंट डिफरेंट शेप में आपको दिखाए देगा कभी वो आधा moon दिखाए पड़ेगा कभी वो पूरा दिखाए पड़ेगा कभी वो ईद के चांद की जैसे दिखाए पड़ेगा अलग अलग टाइप moon जो है अपनी shape change करता है sun अपनी shape बिल्कुल भी change नहीं करता है every night the shape of moon is different हर राग को moon की shape जो है वो बिल्कुल different रहती है however the moon does not really change its shape जबकि moon अपनी shape को change नहीं करता फिर वो हमें different क्यों दिखती है due to revolution of moon around the earth revolution moon जो है वो अर्थ के चारों तरफ घूमता है जिसकी वज़े से वो हमें different different shape में दिखाई देता है the moon appear to change its shape जिसकी वज़े से हमें ऐसे लगता है कि moon ने अपनी shape को change किया है the day to day changes in the shape of moon as seen from the earth are called phases of moon यह जो day to day change होता है moon की shape में जो हमें earth से दिखाई पड़ता है इसी को हम क्या बोलते है phases of moon बोलते है we see the portion of the moon that is lightened due to sunlight हमें वो portion दिखाई पड़ता है जो कि sunlight की वज़े से उजाला दे रहा होता है स्रिफ हमें वही portion दिखाई पड़ता है बाकी portion हमें नहीं दिखाई पड़ता है अब ये देखिए आप इस pictures में सारे moon के phases आपको दिखाई पड़ेंगे ये पूरा है अब ये थोड़ा सा कम हो गया इत का चांज जिसे आप बोलते हो ये बिल्कुल half हो गया और ये थोड़ा सा ज़ादा हो गया ये जितना कम है ये ये ज़ादा है और ये पूरा का पूरा हो गया तो अब इनके अलग-अलग नाम भी ऐसी हमने दिये हो गया तो जब पूरा moon बिल्कुल भी moon नहीं दिखाई पड़ता है ये अर्थ है और ये sun है तो इनके बीच में जब moon आ जाते तो इसे हम क्या बोलते है new moon बोलते है we cannot see the moon at all हमें moon बिल्कुल भी जब नहीं दिखाई देता है इसे हम new moon बोलते है क्योंकि अब बिल्कुल नहीं दिखाई दे रहा है अब धीरे-धीरे दिखना शुरू होगा तो उसका नया बर्थ मतलब नया मून दिखना शुरू करेगा न इसलिए उसे हम new moon बोलते है it is dark on the new moon night new moon night में एकदम अंधेरा रहता है क्यों क्योंकि sun और अर्थ के बीच में moon आजाता है okay creatures nain crescent moon अब क्या है ये crescent moon जिसे हम इद का चान भी बोल सकते है when we see a small sun lit थोड़ा सा पार्ट जिस पर sun की rays पड़ रहे होंगी portion of the moon surface it is called crescent moon इसी को हम क्या बोलते है crescent moon जब moon का बहुत ही छोटा सा portion हमें दिखाई देता है okay half moon when we see half of the moon it is called half moon जब हमें सिर्फ आधा moon दिखाई पड़े तो हम इसे क्या बोलेंगे half moon क्योंकि हमें आधा दिख रहा है gibbass gibbass moon क्या है when we see more than half ये आधा था लेकिन अब आधे से भी जाधा दिख रहा है आधे से भी जाधा पोशन दिख रहा है तो इसे हम क्या बोलेंगे gibbass moon क्योंकि आधे से आधा पोशन अमें दिख रहा है when we see more than half of the moon it is called gibbass moon इसे हम क्या बोलेंगे gibbass moon now full moon when we see complete moon जब हमें पूरा का पूरा moon दिखाई पड़ेगा full दिख रहा है ना आपको यह पे आधा था तो half moon था अब यहां पूरा दिख रहा है तो इसे हम क्या बोलेंगे full moon when we see complete moon जब हमें complete moon दिखाई पड़ेगा when we see complete moon it is called full moon यहां पर देखिए आपको complete moon दिखाई पड़ रहा है ना तो इसलिए हम इसे full moon बोलेंगे okay so यह हमारे different different phases थे moon के now in our next video we will talk about the stars okay stars के बारे में हम अपने next video में पढ़ेंगे have a great day